पंजाब और हर्याना के किसान लगातार अपनी मांग को लेकर केंदर की नरेद मोधी सरकार के खिलाफ धरना परदर्शन दे रहे हैं और कल यानी 8 दिसंबर को पूरे देश भर में भारत बंद का आवाहन किया गया जो की काफी सफल रहा भारत बंद का आसर भी देखने को मिला साथिक केंदर की नरेद मोधी सरकार के खिलाफ लोगों का आकरोश भी देखने को मिला और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि केंदर की निरेंद मोधी सरकार यानी बिजेपी को छोड़ कर सभी विपक्षी पार्टियां किसानों के समर्थन में नजर आ रही हैं और समर्थन का दोर अब बढ़ता ही जा रहा है कई सारी सर्विटियों के समर्थन आने के बाद आप बॉलिवड के जाने माने अबनेता अजे देवगर ने भी किसानों का साथ दिया है और उनको लेकर कुछ बड़ी बाते कहीं हैं जानकारी के लिए बताना चाहेंगे कि इससे पहले भी बिजेपी सांसदवा बॉलिवड के जाने माने अबनेता सनी देवल ने भी एक स्टेटमेंट जारी किया था हाला कि उस statement में सनी देवल ने ना ही किसानों का पक्ष लिया ना ही अपनी बिजेपी पार्टी का वहीं दूसरी है उनके पिता धर्मेन देवल ने सीधे तोर पर किसानों के समर्थन में एक ट्वीट किया था हाला कि वो उन्होंने ट्वीट बात में डिलीट कर दिया लेकिन अजेद्योगर ने ऐसा कुछ भी नि किया है अजेद्योगर ने सीधे तोर पर किसानों के समर्थन में एक अपनी बड़ी बात को सामने रखा है जैसे कि आप सभी जानते हैं कि देश का अनदाता किसान है और किसानों के समर्थन में आकर आज़े दोगर ने जो बाते कहीं हैं वो काफी सरहनी हैं आज़े देवकरने किसानों को लेकर कोई बड़ी बात तो नहीं कहीं लेकिन उनके समर्थन में आकर उन्होंने कहा कि देश का अनदाता आज अपने हग की आवाज उठाने के लिए सड़कों पर उतराया है मैं किसानों की बहुत इज़त करता हूँ तो आज़े ऊज़ुद आज़े देवकरने किसानों के समर्थन में आकर बहुत बड़ी बात कहीं है मालूमों तो बताना चाहेंगे कि बॉलिविड के तमाम बड़े सेलबेटी जैसे सलमान खान होगे अक्षे कुमार होगे और भी बड़े सूपरस्टार लोगों के निशाने पर आ रहे हैं लोगों का कहना है कि जब इन्हें अपनी फिल्मों को हिट कराना होता है तब ये सिक बनकर फिल्मी किरदार में नजराते हैं और उनकी फिल्म में सूपर डूपर हिट हो जाती है लेकिन किसानों के हक के लिए इन्होंने कभी भी हमारा समर्थन नहीं दिया लेकिन इसी कड़ी में अब आज़े दोगन ने किसानों का समर्थन देते हुए ये बड़ी बात कही है अब आपको किसानों के समर्थन में आज़े दोगन की इस बात को लेकर क्या कहना है कॉमेंट कर अपना सुझाओ जरू दीजिए